Hey everyone, welcome to my channel allfactlearn. Friends, हम आज के video में बात करने वाले हैं apoptosis के बारे में। क्या है apoptosis? Apoptosis को हम प्रोग्राम cell death भी कह सकते हैं। इसे प्रोग्राम cell death क्यों कहा गया है? क्योंकि ये जो है प्री प्लान रहता है, सेट रहता है। जब हमारे बॉडी की सेल्स में कुछ एबनॉर्मेलिटी आ जाती है, जैसे कि डीएनए डैमेज या फिर कोई सेल की लाइफ स्पैन कंप्लीट हो जाती है, तो उस तरह के सेल जो है apoptosis में चले जाते हैं, सेल की डेथ हो जाती है। जैसे कि मैं अगर एग्जांपल लूँ आरबीसी का, रेड ब्लड सेल का, तो इस सेल की लाइफ स्पैन रहती है 120 डेज। 120 डेज होने के बाद में जो है यह सेल apoptosis में चले जाता है, हमारे बॉडी से एलिमिनेटेड कर दिया जाता है। अगर यह सेल्स एलिमिनेट ना हो, जो एबनॉर्मल सेल्स है वो हमारे बॉडी में वैसे के वैसे ही रहते हैं, तो हमारी बॉडी में जो है कैंसर जैसी ग्रोथ देखने को मिलेगी, जिसके कारण हमारी बॉडी की जो फंक्शनिंग है वो क्या हो जाती है, डिस्टर्ब हो जाती है। तो हमारे बॉडी के स्मूथ फंक्शनिंग के लिए जो है apoptosis कंसेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे कि आप जानते ही हैं, हमारी बॉडी में जो है हरदम कईयों सेल फॉर्म होते रहते हैं और कईयों सेल की डेथ भी होती रहती है। तो अगर हमारे बॉडी में इस सेल की डेथ ना हो तो क्या होगा, वो सेल हमारे बॉडी में वैसे के वैसे ही रहेंगे और ट्यूमर्स का फॉर्मेशन होते रहेगा, जिसके कारण हमारे बॉडी की जो फंक्शनिंग है वो डिस्टर्ब हो जाएगी। अब apoptosis होते कैसे हैं? तो apoptosis होने के लिए जो है एपोप्टोटिक सिग्नल बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। जैसे ही सेल में कुछ डैमेज आ जाता है, जैसे कि डीएनए डैमेज या फिर सेल की लाइफ स्पैन ख़त्म हो जाती है, तो उस केस में सेल को जो है सिग्नल मिलता है apoptosis में जाने के लिए। Then cell जो है कुछ ऐसे एंजाइम को एक्टिवेट कर देता है जो कि प्रोटीन को डिस्ट्रॉय करने में मदद करता है, प्रोटीन को डिग्रेड करने में मदद करता है। तो कुछ ऐसे एंजाइम एक्टिवेट हो जाने के बाद जो है हमारे बॉडी की जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रोटीन है, हमारे सेल के अंदर जो प्रोटीन्स रहते हैं वो क्या हो जाएंगे, डिग्रेड हो जाएंगे, जिसे कि हम बिल्डिंग ब्लॉक कहते हैं। वो डिग्रेड हो जाने के बाद कहाँ सेल रहने वाला, सेल भी डिग्रेड हो जाता है, सेल की एपोप्टोटिक बॉडी बनती है।
और जिस एंजाइम की हम बात कर रहे थे जो कि प्रोटीन के डिग्रेडेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है, उसे हम कहेंगे caspases.
तो इसको हम फिलहाल के लिए रहने देते हैं। हम इतना समझ लेते हैं कि कैस्पेज जो है एक ऐसे एंजाइम है जो कि प्रोटीन को डिग्रेड करते हैं और यही एंजाइम जो है इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं apoptosis में। तो ये जो है एक एक्टिव प्रोसेस है, एनर्जी डिपेंडेंट प्रोसेस है। Apoptosis होने के लिए एनर्जी लगती है। Then apoptosis जो है वो न्यूरो डिजेनरेटिव डिसीज जो है उनमें भी रोल प्ले कर रहा है। देखिए हमारे ब्रेन में जो है न्यूरॉन सेल्स प्रेजेंट रहते हैं और यहाँ पर एक्सेसिव कैस्पेज एक्टिवेट हो जाने के कारण हमारे ब्रेन के सेल की डेथ हो जाती है, जिसके कारण हमें अल्जाइमर, हंटिंगटन जैसे डिसीज़ हो जाते हैं, जिसके कारण हमारी जो मेमोरी है वो लॉस हो जाती है। तो apoptosis जो है यहाँ पर भी रोल प्ले कर रहा है न्यूरो डिजेनरेटिव डिसीज़ में।
उसी के साथ साथ apoptosis जो है सी एलिगेंस में भी होता है। एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के वक्त जो है सी एलिगेंस में 1090 सेल्स प्रेजेंट रहते हैं और 1090 सेल्स में के नॉर्मल डेवलपमेंट के लिए 131 सेल्स apoptosis में जाना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर यह 131 सेल्स की डेथ नहीं होती तो यहाँ पर जो है हमें सी एलिगेंस में एबनॉर्मेलिटी देखने को मिल सकती है। तो यह 131 सेल्स की डेथ होने के लिए सी डी थ्री जीन जो है बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। सी डी थ्री जीन जो है एक प्रोडक्ट बनाता है जिसे कि हम क्या कहेंगे, कैस्पेसी बोलेंगे। तो ये जो caspases है यह 131 सेल्स में एक्टिवेट हो जाते हैं, जिसके कारण 131 सेल जो है वो apoptosis में चले जाते हैं और सी एलिगेंस की डेवलपमेंट हमें नॉर्मल देखने को मिलती है। लेकिन अगर यह C D three gene mutate हो जाता है सी एलिगेंस में तो वो अपना प्रोडक्ट नहीं बना पाएगा, जिसके कारण 131 सेल जो है वो apoptosis में नहीं जाएंगे और हमें 1090 सेल्स जो है वैसे के वैसे ही सी एलिगेंस में देखने को मिलेंगे, जिसके कारण सी एलिगेंस की जो डेवलपमेंट है वो एबनॉर्मल हो जाएगी। देन अब हम बात करते हैं apoptosis कैसे आगे बढ़ता है। तो जैसे ही सेल को सिग्नल मिल जाता है apoptosis के लिए, उसमें caspases एक्टिवेट हो जाते हैं जो कि एंजाइम से प्रोटीन को डिग्रेड करने में रोल प्ले कर रहे हैं। और जैसे ही यह caspases एक्टिवेट हो जाते हैं तो यहाँ पर कई प्रोसेस होती है, जैसे कि डीएनए का फ्रैगमेंटेशन हो जाता है, क्रोमेटिन का कंडेंसेशन होगा, डीएनए का फ्रैगमेंटेशन होगा। देन डीएनए का फ्रैगमेंटेशन हो जाने के बाद यहाँ पर मेम्ब्रेन ब्लेबिंग होता है, जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है इनमें ऐसे ब्लेब्स फॉर्म होंगे और ये ब्लेबिंग हो जाने के बाद जो है यहाँ पर जो न्यूक्लियस है उसका भी फ्रैगमेंटेशन होगा। देन न्यूक्लियन का फ्रैगमेंटेशन हो जाने के बाद सेल का भी धीरे धीरे फ्रैगमेंटेशन होगा और सेल जो है छोटी छोटी एपोप्टोटिक बॉडी में डिवाइड हो जाएंगी। देन ये एपोप्टोटिक बॉडी में डिवाइड होने के बाद ये जो एपोप्टोटिक बॉडी है, जो फैगोसाइट सेल्स रहते हैं हमारे बॉडी में, वो फैगोसाइट सेल्स इसे खा जाएंगे। देन उनमें जो लाइसोसोमल एंजाइम प्रेजेंट रहते हैं वो क्या कर लेंगे, इन एपोप्टोटिक बॉडी को डिग्रेड कर देंगे। नेक्स्ट है regulation of apoptosis. Apoptosis को रेगुलेट करने के लिए जो है दो तरह के फैक्टर्स मोस्ट इंपॉर्टेंट है, anti apoptotic factors and pro apoptotic factor. Anti apoptotic factor जो है वो apoptosis को इनिबिट कर देते हैं, cell death को इनिबिट करते हैं, और प्रो एपोप्टोटिक फैक्टर जो है वो प्रमोट करते हैं apoptosis को। Apoptosis को होने के लिए जो है वो क्या करेंगे, प्रमोट करेंगे। तो ये जो है B C L two, B C L X L, B F L one, M C L one, ये जो है एंटी एपोप्टोटिक फैक्टर है। अगर कोई सेल apoptosis में जा रहा है तो उसको इनिबिट करने का काम जो है यह एंटी एपोप्टोटिक फैक्टर करेंगे। और बैक, बैक्स, बीम, बैड, बीड, ये जो है यह प्रो एपोप्टोटिक फैक्टर है।
और ये जो प्रो एपोप्टोटिक फैक्टर है यह सेल को प्रमोट करते हैं apoptosis में जाने के लिए। जैसे ही सेल को सिग्नल मिल जाता है apoptosis के लिए, यह फैक्टर जो है एक्टिवेट हो जाते हैं। तो यह दोनों फैक्टर जो है एंटी एपोप्टोटिक फैक्टर्स और प्रो एपोप्टोटिक फैक्टर, यह B C L two family protein से बिलोंग करते हैं और यह रेगुलेट करते हैं apoptosis को, cell death को। तो फ्रेंड्स, इस video में इतना ही। इस video में हमने जाना कि apoptosis क्या है, apoptosis कैसे काम करता है और कौन-कौन से वो फैक्टर है जो कि apoptosis को रेगुलेट करते हैं। अगले इसमें हम जानेंगे, अ, intrinsic pathway, extrinsic pathway और caspases कैसे काम करते हैं, कौन-कौन से caspases होते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको video पसंद आई होंगी। ऐसे कई video देखने के लिए video को लाइक और channel को subscribe कर दें। धन्यवाद।